शाह हमारे संवाददाता हमारे साथ तैयार हैं, रखते हैं गहरी पकड़ और नजर इंश्योरेंस सेक्टर पर, और इंश्योरेंस सेक्टर से ही जुड़ी एक बेहतरीन खबर बता रहे हैं अनुराग। अनुराग बताइए क्या है खबर?
देखिए, ICICI Lombard से जुड़ी हुई खबर है कि जिस तरह से हमने देखा है कि इस वित्त वर्ष में फरवरी तक ICICI Lombard में 26 परसेंट की ग्रोथ दिखी है पिछले साल के मुकाबले। और अभी जो ICICI Lombard में जो सूत्रों से मिली जानकारी है कि जो reliance capital की आईबीसी प्रक्रिया में बोली लगाई है reliance capital से जुड़ी हुई, और वहाँ पर दो विकल्प है, या तो पूरे का पूरा reliance capital को खरीदने के या फिर जो reliance capital की सब्सिडरी है वहाँ पे खरीदने के लिए। तो reliance capital की जो 100 परसेंट सब्सिडरी है जनरल इंश्योरेंस कंपनी, reliance जनरल इंश्योरेंस कंपनी, अगर ICICI Lombard उसको खरीद लेती है इस आईबीसी प्रक्रिया में तो देश की नंबर वन जनरल इंश्योरेंस कंपनी बनने की ओर अग्रसर हो जाएगी ICICI Lombard, क्योंकि अभी जो ICICI Lombard का मार्केट शेयर है फरवरी तक वो साढ़े आठ परसेंट है और reliance जनरल इंश्योरेंस का जो मार्केट शेयर है साढ़े चार परसेंट के करीब है, तो ये करीब करीब तेरह, साढ़े तेरह परसेंट के करीब हो जाएगा। और जो टॉप मार्केट लीडर है अभी न्यू इंडिया इंश्योरेंस, वहाँ पर जो मार्केट शेयर है पंद्रह परसेंट है। लेकिन हम देखें कि पिछले कुछ वक्त से जो ग्रोथ दिखा रहा है ICICI Lombard, जो उनके द्वारा इनो, इनोवेशन किया गया, इनिशिएटिव लिए गए हैं, तो वहाँ पे काफी तेजी से ICICI Lombard आगे बढ़ रहा है। 26 परसेंट की ग्रोथ दिखी है हमें फरवरी तक ICICI Lombard में, जो पिछले साल उनका फरवरी तक प्रीमियम था तेरह हजार करोड़ का, वो अब बढ़ के साढ़े सोलह हजार करोड़ तक हो गया है। तो अगर ये जिस तरह से जो खबरें हैं कि ICICI Lombard ने आईबीसी प्रक्रिया जो reliance capital की है वहाँ पर बोली लगाई है और रिलायंस की जनरल इंश्योरेंस कंपनी reliance जनरल इंश्योरेंस को टेक ओवर कर लेता है ICICI Lombard, तो काफी बड़ा डेवलपमेंट होगा और देश की नंबर one जनरल इंश्योरेंस कंपनी बनने की ओर ICICI Lombard हो जाएगी,
ओके, तो मार्केट शेयर में बड़ा इजाफा आप देख सकते हैं इनका, अगर ले लिया तो 12-13 परसेंट का शेयर हो जाएगा।
हम्म बड़ी चीज है। हाँ बिल्कुल, तो ये ये नंबर वन कंपनी बन जाएगी जनरल इंश्योरेंस।
नंबर वन बन जाएगी। और इसलिए भी क्योंकि जो अभी जिसके पास मार्केट शेयर है न्यू इंडिया इंश्योरेंस के पास, तो वहाँ पर कुछ चुनौतियाँ हैं, जितनी ग्रोथ ये दिखा रहे हैं उतनी न्यू इंडिया नहीं दिखा रही है।
हम्म
और न्यू इंडिया के साथ जो टेक्नोलॉजी एनहांसमेंट वगैरह ICICI Lombard ने किया है वो उतना न्यू इंडिया के साथ नहीं हो पाया है। न्यू इंडिया के साथ ये भी चुनौती है कि अभी तक उनके पास फुल टाइम सीएमडी नहीं है, अंतरिम सीएमडी का चार्ज दिया गया, अगले कई महीनों तक उसकी भी उम्मीद नहीं है। वहाँ पे कर्मचारियों के वेज रिवीजन से जुड़े मुद्दे हैं, सरकार एक जनरल इंश्योरेंस कंपनी को प्राइवेटाइज करना चाहती है, तो वहाँ वो भी कंफ्यूजन है। तो ऐसे कई सारे और कंफ्यूजन जो है वो जो न्यू इंडिया के साथ जुड़े हुए हैं, लेकिन ICICI Lombard उसके विपरीत काफी तेजी से आगे बढ़ रहा है।
ओके, तो ये है आपके लिए ICICI Lombard और बाकी इस पर खबर आती हुई दिख रही है इंश्योरेंस सेक्टर पर और स्पेशली जनरल इंश्योरेंस कंपनियों पर। आ, आपकी राय दीजिए शरद जी, बताएँ क्या करना चाहेंगे?
जनरल इंश्योरेंस पे तो मैं उतना बुलिश नहीं हूँ, जनरली हम लोग एलआई पे ज़्यादा बुलिश हैं, but with in this space अगर री जनरल इंश्योरेंस या री इंश्योरेंस पे बेट करना है तो हमें लगता है जीआईसी री इंश्योरेंस एक बढ़िया बेट है इस प्लेस को प्ले करने के लिए, क्योंकि ग्रेजुअली कंपनीज अपने कॉस्ट स्ट्रक्चर पे ध्यान दे रही हैं और ज़्यादातर प्रीमियम्स वगैरह में भी रिविजन वगैरह हो गया है, तो आने वाले समय में इन्वेस्टमेंट इनकम में भी थोड़ा बहुत रेट बढ़ता है तो उसका भी फायदा होना चाहिए। तो कंपैरेटिवली हमें लगता है जीआईसी री इंश्योरेंस एक बेटर बेट है।
हम्म तो जीआईसी एक बेटर बेट है, बट ICICI Lombard पर भी रखे नजर, डेज हाई पर ये स्टॉक आप।